हिजबुल्ला ने इसराइल के कबजे वाले गुलान हाइट्स पर ताबर तोड रॉकेट की बरसात की है गुलान हाइट्स पर इसराइल का आर्मी बेस है रॉकेट अटेक के बाद यहां के जंगलों में भीशड आग लग गई आगे रिपोर्ट में देखिए कि कैसे हमास शीव याया सिन्वार ने युद्ध रोकने के लिए एक नया ओफर दिया है इसराइल में भटेगा सिन्वार का इंसाइट बम नेतन याहू को खामनेई ने दिया अल्टिमेटम राजदूत की आँख के बदले आईडियफ चीफ को फोड़ेगा इरान हिजबुल्ला को बेजर और वाकी टॉकी बलास्ट से तहलाने वाले इसराइल को तहरान से क्लियर मेसेज मिला है इरान अपने राजदूत की आँख का बदला इसराइल के आर्मी चीफ से लेने का ऐलान कर चुका है लिबनन में हुए इसराइल के हमले में इरान के राजदूत मुस्तवा अमानी को गमभीर चोटाई है जिसके बाद से इरान बौखलाया हुआ है और हमास चीफ को सुरंग से बाहर निकालने का प्लैन बना रहा है हमास चीफ यानी यहया सिन्वार नेतन याहू का दुश्मन नमबर वन इसराइल का अगला शिकार जो चाहे कहिए मगर यही एक चहरा है जिसने खाड़ी के बारूदी बैटल ग्राउंड में हर चाल अपने हिसाब से चली और अब तक नेतन याहू को चका रहा है इसराइल के जंगी जेट हमास चीफ का कुछ नहीं बिगाड़ पाए हैं नेतन याहू के मिसाईले सिन्वार की सुरंग को तोड़ नहीं पाई हैं आईडियेफ के कमांडो सिन्वार की जलग भी नहीं देख पाए हैं हमास का सुपरीम लीडर यहिया सिन्वार अभ युध में अपनी मन मताबिक शर्तें लगा कर नेतन याहू को सरिंडर करवाने का प्लैन बना चुका है सिन्वार ने सीस फायर की जो शर्त रखी है उसे मानने पर युद्ध में नेतनियाहूं की जीत तो मुम्किन नहीं होगी इसराइल मीडिया के रिपोर्ट में दावा किया गया है कि यहया सिन्वार ने इसराइल के आगे शर्त रखी है कि उसे और उसके घुर्गों की जान के बदले वो सभी इसराइली बंधकों को रिहा करने के लिए तयार है सिन्वार ने इसराइल की जेल में बंद कई हमास कमांडरों को किसी तीसरे देश में शर्ण लेने की भी शर्त लगाई है सिन्वार ने नेतन याहू को सीस फायर का ये ओफर जान जाने के खौफ में दिया है इसकी असली वजह IDF मेजर जनरल डैन गोल्डफस बताए जा रहे हैं जिन्होंने हमास के टैनल नेटवर्क की सब ही परतें खोल डाली है IDF के मेजर जनरल डैन हमास को सुरंग नेटवर्क की बरबादी के नायक के तौर पर पहचान जाने लगा है जनरल डैन गोल्डफस ने खान युनिस में सिन्वार के सुरंग नेटवर्क का भी पता लगा लिया है जनरल डैन के लीडर्शिप में आईडियफ और शिन बेट्स कमांडो सिन्वार का सर्च उपरेशन चला रहे हैं आईडियफ के सूपर फाइडर जनरल डैन ने यहया सिन्वार के होश उड़ा रखे हैं मौत के डर से सिन्वार युद विराम के ने ने पैतरे आजमा रहा है वहीं हमास चीफ के ने ओफर के साथ ही अब इसराइल ने घाजा में जूरदार हमला शुरू कर दिया है विस्ट बैंक में आईडियफ ने हमास के टॉप कमांडर को मार गिराने का दावा किया है आईडियफ और शिन बेट्स ने जॉइंट ऑपरेशन में हमास के कई लडाकों का सफाया कर दिया है विस्ट बैंक में आईडियफ ने हमास के टॉप कमांडर शदी जखार ने के साथ साथ लडाकों को मार गिराया है कबातिया में आईडियफ ने जकार ने पर हमले में फाइटर ड्रोन, बुल्डोजर और जंगी जेट का इस्तमाल किया है आईडियफ ने दावा किया है कि जकार ने कबातिया में हमास का टॉप लीडर था زکار نے उत्तरी सामरिया में इसराईल पर हुए हमलों का मास्टरमाइन था زکار ने के खातमे का वीइडियो रिलीस करके इसराईल ने सिनवार को तहला दिया है वीइडियो में हमास का टॉब कमांडर मौत के डर से गारी से उतर कर भागने लगा था मगर आसमान में मौजूद इसराइल के अचूख हत्यार ने बारी बारी से बम बरसा कर सभी हमास लड़ाकों को जमी दोस कर दिया